दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एयरटेल पेमेंट बैंक के सीएसपी के कमीशन के बारे में। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था एयरटेल पेमेंट बैंक की आप सीएसपी ऑनलाइन कैसे ले सकते हैं। अगर आपको सीएसपी लेना है और आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी, आप उस वीडियो को डायरेक्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस एयरटेल पेमेंट बैंक के सीएसपी के कौन कौन से सर्विसेज में आपको कितना कितना कमीशन मिलेगा। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि एयरटेल पेमेंट बैंक की सीएसपी अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको कौन कौन सी सर्विसेज मिलती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बैंकिंग सर्विसेज मिलती हैं, जैसे आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कैश विड्रॉल कर सकते हैं, आपको एईपीएस फैसिलिटी मिल जाता है, यानी आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, किसी के आधार कार्ड से आप पैसे निकाल सकते हैं और किसी के आधार कार्ड से आप पैसे जमा भी कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, आप रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, आप कोई ऑफर मिलेगा उस ऑफर को आप यूज भी कर सकते हैं। अब दोस्तों उसके अलावा आप अपना जो ट्रांजेक्शन करेंगे उसकी आप हिस्ट्री भी देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एयरटेल पेमेंट बैंक में आप अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट ओपन करने का ऑप्शन मिलेगा। दो प्रकार का एक अकाउंट होता है, एक भरोसा सेविंग अकाउंट और दूसरा होता है आपका रेगुलर सेविंग अकाउंट। उसके बाद हम दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर आप इन अकाउंट को ओपन करते हैं तो आपको कितना कमीशन मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग का यहाँ पर जो चार्ज होता है तो पाँच सौ रुपये होता है। मिनिमम बैलेंस पाँच सौ रुपये रखना पड़ेगा भरोसा सेविंग अकाउंट में, और जो आपका रेगुलर सेविंग अकाउंट होता है उसमें आपको पचास रुपये मिनिमम बैलेंस रखना ही पड़ेगा। तो इसमें आपको कमीशन मिलेगा दोस्तों, अगर आप भरोसा सेविंग अकाउंट ओपन करवाते हैं तो सौ रुपये का, अगर आप रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आपको बीस रुपये का कमीशन मिलेगा। उस उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि अगर आपने अकाउंट ओपन करवाया भरोसा का तो यहाँ पर सौ रुपये मिलते हैं और यहाँ पर आपको बीस रुपये तो मिलेंगे ही रेगुलर सेविंग अकाउंट में। उसके बाद दोस्तों अगर आपने पैन कार्ड का वैलिडेशन करवाया, पैन कार्ड वेरीफाई का वेरीफाई करवाया तो यहाँ पर दस रुपये आपको और मिल जाएगा। अगर आपने एम टू ट्रांजेक्शन करवाया तो दस रुपये और मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको और बताया गया है कि मैक्सिमम आपको एक सौ बीस रुपये से ज़्यादा कमीशन नहीं मिलेगा अकाउंट ओपनिंग में। तो यहाँ पर दोस्तों आप भरोसा सेविंग अकाउंट में एक सौ बीस रुपये तक पा सकते हैं, यहाँ पर पैन वेरिफिकेशन करके और एम टू ट्रांजेक्शन करके, और यहाँ पर आप रेगुलर सेविंग अकाउंट में आप चालीस रुपये तक पा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कैश डिपॉजिट और विड्रॉल की। अगर आप कैश डिपॉजिट और विड्रॉल करते हैं तो आपको कितना कमीशन मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि लेस देन वन लाख रहेगा तो आपको zero point one five percent का कमीशन मिलेगा। अगर cash deposit one lakh to three lakh रहेगा, यानी एक लाख से तीन लाख के बीच में रहेगा तो जीरो पॉइंट वन जीरो यानी जीरो दशमलव दस परसेंट का आपको कमीशन मिलेगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपका कैश डिपॉजिट तीन लाख से ज़्यादा रहता है तो आपको यहाँ पर कोई भी कमीशन नहीं दिया जाएगा। कैश विड्रॉल में है दोस्तों, कैश विड्रॉल में कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपको जितना मन चाहे उतना कैश विड्रॉल कीजिए और आपको उस कैश विड्रॉल पर zero point one five percent का कमीशन मिलेगा। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि एईपीएस का अगर ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको एईपीएस में कितना कमीशन मिलता है।
तो यहाँ पर दोस्तों अगर आधार कार्ड के थ्रू अगर आप पैसे निकालते हैं तो अगर सौ रुपये से चार सौ निन्यानवे का करते हैं तो जीरो दशमलव पच्चीस यानी पच्चीस पैसे का आपको यहाँ पर मिलेगा पैसा। अगर पाँच सौ से नौ सौ निन्यानवे का करते हैं तो डेढ़ रुपये यानी एक दशमलव पचास पैसे, और एक हज़ार से चौदह सौ निन्यानवे में दो रुपये, ऐसे ही दोस्तों आपको मैक्सिमम छः रुपये और यहाँ पर तीन हज़ार में आपको आठ रुपये, इस तरह का दोस्तों आपको कमीशन मिल जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों पेमेंट साइकिल बताया गया है कि अगर एक तारीख से पंद्रह तारीख के बीच में अगर आपने जो ट्रांजेक्शन किए हैं तो उसका कमीशन आपको इक्कीस तारीख को आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और इसी तरह दोस्तों अगर आपका सोलह तारीख से लेकर तीस तारीख तक में जो ट्रांजैक्शन होगा उसका कमीशन आपको नेक्स्ट मंथ के सात तारीख में आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों Airtel payment bank में सी एस पी में इस तरीके से आपको Airtel payment bank की सी एस पी में कमीशन मिलता है और आपका कमीशन आपके बैंक अकाउंट में एडजस्ट होता है। I hope दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।